दोस्तों हम लोग चलते हैं अजमेर घूमने और हम आ चुके हैं बरेली जंग्शन पर और यहां से हम ट्रेन पकड़ेंगे जो हमें सीधा अजमेर पहुचाएगी और फिर अजमेर में मैं जहां जहां जाओंगा वहां मैं आपको घुमाओंगा अभी हम दिल्ली में आ चुके हैं और जब हम दिल्ली क्रॉस कर रहे होते हैं तो यहां ट्रेन से मैं दिखा रहा हूं यह आपको लाल क्ले की दीवार दिख रही होगी तो जब आप दिल्ली जाएंगे तो ट्रेन जब पुरानी दिल्ली से होती जाती है तो आपको लाल क्ले भी दिखेगा ये दिख रहा होगा आपको ये लाल किला है और ये लाल किले की बाउंडरी दिख रही है जो मेन बाहर की दिवार है और इसके चारों तरफ खाई है वनिवी जो पहले के टाइम में राजाओं ने बनाई थी अपने किले की हिफाज़त के लिए ये रास्ते में ये हवाईड़ा भी दिख रहा है हमें एरपोर्ट है और शायद ये पालम हवाईड़ा है दिख रहा होगा प्लेन घड़े हुए याँ पर दोस्तों अब हम राजस्थान के एरिये में एंटर कर चुके हैं आपको दिख रहा होगा आप पहाड दिखना शुरू हो गया है ये सामने दिख रहे हैं पहाड अच्छा लग रहा है क्योंकि हमारी तरफ यूपी में तो पहाड है नहीं उत्तरा घंड में जुरू पहाड ह तो पहाड देखने हैं अच्छा लग रहा है आप भी देखो यार तो अब हम जैपूर पहुंचने वाले हैं और थोड़ी दिर में हम जैपूर पहुंच जाएंगे और जब हम अजमेर पहुंचेंगे तो रात का टाइम हो चुका होगा करीबन जिससाब से माई ट्रेन चल रही वो थोड़ा लेट है एक देड़ घंटा लेट पहुंचाई करीबन साड़े नौ कि टाइम पहुंचाईगी हमें फिर वहां से सीधा रूम में एक होटल में रूम बुक कर रखा है तो वहां जाएंगे और फिर मैं आपको दिखाऊ रूम और रूम कैसा है वह देखना और अब बस इस्टेशन आने वराद यह आ चुका है जैपो रेलवे स्टेशन यहां ट्रेन रुकिए थोड़ी ते और फिर इसके आदम अजमेर पहुच जाएंगे तो दोस्तों अब हम पहुच चुके हैं होटल प्लाजा इन जो की जगाह के पास है करीबन 400 मीटर दूर है और इसमें अभी तो रात हो चुकी अभी मैं यहां पर रेश्ट करूंगा और उसके बाद कल सुबह फिर चलेंगे जहां जाएंगे तो फिर दिखाएंगे आर आपको अभी आप रूम देख लो यह रूम मैंने ऑनलाइन बुक कर र होता है और अगर कोई कॉल कोई हमें किसी चली डिमांड है उसके लिए फोन बागी साफ सोतरा रूम है अनलाइन इनके प्राइस चेंज होते रहते हैं इसलिए जब भी आप जाएं उस समय आप आप उनलाइन प्राइस चेक कर लें कल सुबह निकलेंगे फिर जहां हुआ है